Hello everyone, welcome back to Kavish Academy. Here I will discuss University of Hyderabad entrance exam MSc Biochemistry 2019 paper solution. Okay, now तो start करते हैं। यहाँ पे आपको पता है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट to 45 है ना, 1 to 45 मैंने ऑलरेडी पार्ट फर्स्ट सेकंड में डिस्कस कर दिया है। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट 25 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ओके, now तो स्टार्ट करते हैं। ये थर्ड पार्ट है, उसके बाद फोर्थ पार्ट होगा, वो फोर्थ पार्ट लास्ट पार्ट होगा। उसके साथ आपका हैदराबाद यूनिवर्सिटी का जो पेपर है वो कम्प्लीटली सॉल्व हो जाएगा। ओके, बाकी के जो पार्ट्स है आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना। नाउ अगर आपने मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है then please subscribe my channel. Start करते हैं question number 46। Following statement about meiosis are true. तो यहाँ पे मियोसिस के बारे में पूछा गया है। ओके, तो आपको पता है कि ये जो हैदराबाद का पेपर होता है उसके अंदर मल्टीपल ऑप्शंस करेक्ट होते हैं। तो यहाँ पे कितने ऑप्शंस करेक्ट है देखते हैं। तो सबसे पहला है pair of homologous chromosome. Sure सी बात है, यहाँ पे मियोसिस है, मियोसिस के अंदर मियोसिस जो फर्स्ट होता है उसके अंदर ये जो क्रोमोसोम्स होता है, एक क्रोमोसोम है, तो यहाँ पे homologous chromosomes, pairing of homologous chromosome की पेयरिंग होती है। Okay, now presence of bivalent chromosome, तो बायवेलेंट क्रोमोसोम भी होता है, ये सेम ही चीज़ है। मीन्स ये है, ये मान लो ये क्रोमोसोम है तो यहाँ पे एक प्रोटीन यहाँ पे प्रेजेंट होता है, है ना, तो इस टाइप की स्ट्रक्चर होता है, तो उसको हम बोलते हैं बायवेलेंट। ओके, तो बायवेलेंट भी है। एंड the chromosome condensation, तो श्योर सी बात है जो प्रोफेज फर्स्ट है, प्रोफेज फर्स्ट में जो लेप्टोटिन स्टेज है, है ना, प्रोफेज फर्स्ट में 5 स्टेज होती है, तो उसके अंदर जो फर्स्ट स्टेज होती है वहाँ पे क्या होता है, क्रोमोसोम का कंडेंसेशन होता है, है ना, क्रोमोसोम्स का विजिबल अपीयरेंस होना स्टार्ट होता है और जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन्स होती है वो डिसअपेयर होती है। सो यहाँ पे आपका option number first, second and third तीनों होते हैं correct. Question number option number fourth में क्या दे रखा है, डीएनए रेप्लिकेशन। तो डीएनए रेप्लिकेशन आपका meiosis between the meiosis first and second, ये रॉन्ग है, क्योंकि मियोसिस फर्स्ट होता है वो आपका एस फेज के अंदर होता है, है ना, डीएनए रेप्लिकेशन आपका एस फेज के अंदर होता है, तो ये आपका होता है incorrect statement. So option number first, second and third होते हैं आपके करेक्ट। ओके, now तो कुछ नहीं, ये सिंपल सा मियोसिस वाला तो टॉपिक है, माइटोसिस एंड मियोसिस, तो इसके सेल डिवीजन का टॉपिक है, तो अच्छे से देख लेना। Now question number 47, a red flower blossom was cross to a white flower. एक रेड फ्लावर है, ओके, उसको क्रॉस किया वाइट फ्लावर के साथ। Now F1 progeny were all red. Sure सी बात है, जब क्रॉस करेंगे तो यहाँ पे आपको पता है कि सारी की सारी कैसी आएगी, RW आएगी। तो आर क्या है यहाँ पे डोमिनेंट सो है, इस वजह से सारे के सारे F1 progeny कैसे होंगे, रेड होंगे। Okay, now selfing F1 produce a mixture of red flower. तब उसकी सेल्फिंग करेंगे। ओके, जब सेल्फिंग की मीन्स यहाँ पे ये वाली कंडीशन हो गई, आर को इस आर के साथ क्रॉस किया, The selfing of F1 produce a mixture of red flower plant and white flower. जब सेल्फिंग की तो वहाँ पे आपको रेड फ्लावर प्लांट भी मिला और वाइट भी मिला। कैसे देखते हैं, क्रॉस करके देखते हैं। तो जब क्रॉस किया तो R R capital R means red flower मिला, आर को इसके साथ किया तो RW means ये अगेन रेड है, एंड डब्लू का डब्लू के साथ तो डब्लू डब्लू है ना, मीन्स वाइट। तो आपको कितनी प्रोजेनी मिली, एक और यहाँ पे क्रॉस होगा तो RW। तो ऑल ओवर ये है कि आपको capital R capital R capital R small W, small R भी बोल सकते हैं इसको। ओके, तो ये जो रेड कलर है वो आपको मिल रहा है एंड आपको वाइट कलर भी मिल गया है ना। तो यहाँ पे यही बोला है कि अगर F1 की सेल्फिंग की तो हमें कैसा मिला, हमें वाइट भी मिल जाता है। Okay, now the ratio is 621 red, 621 red होंगे, श्योर सी बात है रेड ज़्यादा होंगे है ना, because यहाँ पे जो रेड के जीन है वो RR and RW दोनों है मीन्स, तो इस कंडीशन में रेड ज़्यादा होगा कि यहाँ पे डोमिनेंट शो कर रहा है। Now white is 188, तो यहाँ पे जो वाइट है वो कम होंगे, 188 शो कर रहे हैं। Which one of the following conclusions can be draw from the experiment. तो इस सारे एक्सपेरिमेंट से आप क्या कंक्लूजन निकालते हो, तो इसके अंदर क्या दे रखा है, ऑप्शन नंबर ए देखते हैं। The parent were true breeding. तो पेरेंट्स कैसे ट्रू ब्रीडिंग है, श्योर सी बात है प्योरली गैमेट्स है, है ना, capital R capital R and capital W capital W है ना, मीन्स दोनों के दोनों कैसे प्योरली गैमेट्स है, तो ट्रू ब्रीडिंग है। Okay, now the genotype of all F1 plant are same. तो जो F1 plant है ये रहा, तो यहाँ पे जो जीनोटाइप है कैसा आ रहा है, RW आ रहा है ना। तो यहाँ पे जो सारे के सारे प्रोजेनी RW है, मीन्स सारे के सारे प्रोजेनी की जो जीनोटाइप है वो के सब के सब सेम है, तो बी ऑप्शन भी आपका होता है करेक्ट। Now third में देखते हैं, they are the 4 different genotype in F2, 4 different genotype. तो यहाँ पे जब F2 हमने क्रॉस किया तो हमें कैसा निकला, एक कैपिटल आर कैपिटल आर है ना। जब हमने ये जो क्रॉस किया तो हमें कैसे कैसे निकला, वेट, एक तो ये रहा है ना, कैपिटल आर कैपिटल आर, दो हमें मिले capital R small R and एक मिला आपको कैपिटल स्मॉल डब्ल्यू है ना। तो इस कंडीशन में मीन्स वाइट मिला हमें, और ये तो क्या, तो टोटल नंबर ऑफ गैमेट्स हमें जो जीनोटाइप है, टोटल जीनोटाइप हमें 3 टाइप की मिले, बट यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दे रखा, 4 डिफरेंट टाइप, तो ये होता है आपका इनकरेक्ट। ओके, now D के अंदर देखते हैं, red colour is dominant over the white. तो रेड कलर डोमिनेंट है, श्योर सी बात है रेड कलर डोमिनेंट है, तभी तो F1 progeny में सारे के सारे डोमिनेंट शो कर रहे हैं, सारे के सारे रेड शो कर रहे हैं, तो डी स्टेटमेंट भी होता है आपका करेक्ट। तो ऑल ओवर चीज़ ये है कि आपका ए बी स्टेटमेंट होते हैं correct. Okay, so option number A B C A B D are correct. Okay, now in cross F2 plant segregate as a F2 plant segregated at as 300 tall, 300 plants कैसे है, कैपिटल टी है, एंड 100 कैसे है, स्मॉल टी है। ओके, तो ये जो कैपिटल टी है, जरूर सुना ये टॉल दे रखा है, टॉल का मीन्स हो कैपिटल टी, कैपिटल टी भी हो सकता है, कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है। Now if a tall plant is randomly pick up and self, कोई भी टॉल प्लांट है उसको रैंडमली पिक किया एंड उसकी सेल्फिंग की, तो we observe, तो हमें क्या मिलेगा? तो श्योर सी बात है, तो अगर हमें ये नहीं पता ना टॉल डोमिनेंट होता, आपको पता के अंदर रिसेसिव है तभी तो वो ड्राफ्ट शो करेगा। तो जो टॉल की कंडीशन है टॉल प्लांट की वो ऐसी या फिर ऐसी हो सकती है। तो इसकी अगर सेल्फिंग कराएंगे तो एक ड्राफ्ट तो मिलेगा ही मिलेगा, है ना। अगर इसकी क्रॉसिंग कराएंगे तो सारे के सारे टॉल मिलेंगे। बट कंडीशन हम कैसे लेंगे, हम कंडीशन इस टाइप की लेंगे, इस टाइप का सोचेंगे। ओके, तो it will produce only tall plant, सारे के सारे टॉल प्लांट हो तो ऐसा नहीं हो, क्योंकि ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर ये वाली कंडीशन है, इस कंडीशन में अगर सेल्फिंग कराते हैं तो इस कंडीशन में हमें मिलता है स्मॉल टी बी, मीन्स सारे के सारे हमें टॉल नहीं मिलेंगे। तो ये होता है आपका incorrect statement. Now it can produce both tall and short, तो ये हो सकता है कि हमें टॉल भी मिल सकते हैं एंड शॉर्ट भी मिल सकते हैं। लाइक ऐसे देखो, इसकी मैं क्रॉसिंग कराती हूँ, है ना, तो इस कंडीशन में ऐसे ये भी मिल रहा है एंड हमें ये कंडीशन भी मिल रही है। तो यहाँ पे ये दे रखा है बहुत टॉल एंड शॉर्ट, तो टॉल एंड शॉर्ट दोनों मिल सकते हैं। Now expected ratio of tall and short plant is 3:1, तो जो टॉल एंड शॉर्ट का है रेशियो है वो 3:1 हो सकता है। तो ये हम मान नहीं सकते हैं ना, क्योंकि रेशियो गिवन नहीं है। Now the option number 4, the chance of produce a mixture of tall and short is higher than the tall. तो जो मिक्सचर है उसमें आपका ये कंडीशन आपकी ज़्यादा दिखेगी कंपेयर टू ये, तो ये भी सही है, हमेशा इसकी कंडीशन ज़्यादा दिखती है तभी तो वो ड्राफ्ट आया, तो हम ये एक्सेप्टेड करेंगे। ओके, सो डी भी सही है। तो ऑल ओवर चीज़ ये है कि आपका जो आंसर है that is the option number B and the D correct होता है। Okay, now protein kinase C activated by multiple intracellular messenger, which one of the following active protein kinase C primary. तो यहाँ पे प्रोटीन काइनेज सी के बारे में दे रखा है, तो यहाँ पे कौन कौन सी है, तो जो प्रोटीन काइनेज सी है, है ना, तो आपको पता है ये एक्टिवेटेड किसके थ्रू होता है, तो IP2 वाला पाथवे हम देखते हैं, तो इस कंडीशन में IP through जो आपका होता है वो ब्रेक होता है into the DAG and IP3। Okay, ये IP3 कहाँ जाता है, कैल्शियम चैनल के पास जाता है, मीन्स ER के पास जाता है, उसकी एज ए लाइगेंड वर्क करेगा एंड इसके अंदर जो कैल्शियम पड़ा है ना वो कैल्शियम बाहर निकल जाएंगे। जब कैल्शियम जैसे ही बाहर निकलता है, कैल्शियम के मॉलिक्यूल जैसे ही बाहर निकलते हैं, ये जो DAG है ये भी मेम्ब्रेन से बाउंड होता है और ये जो PKC है प्रोटीन काइनेस ये भी मेम्ब्रेन से बाउंड होता है। तो ये जो DAG इससे PKC के साथ अटैच होगा एंड जो कैल्शियम है ये भी इसके साथ अटैच होगा। ऑल ओवर चीज़ ये है कि ये DAG and calcium दोनों मिलके क्या करेंगे, इस PKC protein kinase C को एक्टिवेट करेंगे। ओके, सो यही दे रखा है the activated by multi, तो किसके थ्रू होगा, from the DAG diacyl glycerol and the calciums. Okay, so option number A and D both are correct. Now तो ये जो क्वेश्चन है वो आपका ये जो क्वेश्चन है आपका जो नॉर्मली सेल सिग्नलिंग होती है, है ना, ये जो है वो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। मेनली मैंने इतने एंट्रेंस एग्जाम के पेपर सॉल्व किए तो इसके अंदर आपका कैल्शियम के बारे में IP3 pathway आप एक बार देख लेना, IP2 वाला, है ना, तो इसके भी ऑर्गेनल सारे आप चाहिए। ओके, तो फंक्शन जो है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ओके, तो इसका फंक्शन होता है carbohydrate metabolism, cholesterol, steroid, phospholipid biosynthesis में, ग्लूकोनियोजेनेसिस यहाँ दे रखा ग्लाइकोजन टू ग्लूकोज कन्वर्जन, तो ग्लूकोज नियोजेनेसिस में, लिपिड बायोसिंथेसिस में, डिटॉक्सिफिकेशन में भी होता है एंड कैल्शियम के रेगुलेशन में होता है, means calcium storage. All over चीज़ ये है कि चार के चार ऑप्शंस दे रखे हैं, सब के सब क्या है, करेक्ट है। Okay, so option number A B C D all are sufficient होता है। ध्यान रखना कि डिटॉक्सिफिकेशन आपके दो जगह होता है, है ना, एक तो होता है आपके परऑक्सीसोम के अंदर एंड दूसरा होता है आपके स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। Now next देखते हैं, given below are the some key difference between monocot and dicot. तो यहाँ पे जो दे रखा है तो इसके अंदर से आपको करेक्ट स्टेटमेंट पिकअप करना है, मीन्स मोनोकोट एंड डाइकोट के बीच में बेसिक डिफरेंट क्या है। तो आप श्योर सी बात, आप बीएससी कर रहे हो, बीएससी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो तो आपको तो बॉटनी सब्जेक्ट होगा और उसके अंदर आपको बेसिक मोनोकोट एंड डाइकोट के बारे में बेसिक डिफरेंट को आपको अच्छे से पता होगा, है ना। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर ए होता है वो करेक्ट है, कैसे, तो roots have a cambiums and so secondary growth. जो डाइकोट्स होता है वो उसके पास कैम्बियम्स ही होती है और सेकेंडरी ग्रोथ भी शो करता है, बट मोनोकोट के अंदर do not have a cambium and so no secondary growth, ना ही उसके पास कैम्बियम होती है ना ही वो सेकेंडरी ग्रोथ को शो करता है। तो ये वाला स्टेटमेंट हो गया करेक्ट। Now एक सी का स्टेटमेंट करेक्ट है, कैसे है, in the pith is The pith is absent और वेरी स्मॉल इन डाइकोट। तो जो पिथ होती है वो एब्सेंट होती है या फिर बहुत कम होती है, छोटी होती है डाइकोट के अंदर, और जो मोनोकोट के अंदर होती है वहाँ पे वेल डेवलप होती है। So option number A and C both are correct. Okay, now question number 52, given are the statement about the double fertilization. तो सबसे पहली चीज़ यही आती है कि डबल फर्टिलाइजेशन होता क्या है, है ना। तो यहाँ पे जो मेल गैमेट्स आएगा, श्योर सी बात है दो मेल गैमेट्स होते हैं, एक फ्यूज़ आता है एग के साथ, किसके साथ, एग के साथ होता है, और जो दूसरा मेल गैमेट्स होता है वो फ्यूज़ होता है सेंट्रल न्यूक्लियर के साथ। सेंट्रल न्यूक्लियर में कितने न्यूक्लियर होते हैं, दो न्यूक्लियर होते हैं, फिर ये तीसरा आके फ्यूज़ होता है, मीन्स यहाँ पे क्या होगा, ट्रिपल फ्यूज़न होता है। तो ये चीज़ आपको पता होती है, बेसिक चीज़ है। ओके, इसी को हम बोलते हैं दो आता है डबल फर्टिलाइजेशन एंड तीन गैमेट्स जिन न्यूक्लियस का फ्यूजन होता है इसलिए हम बोलते हैं ट्रिपल फ्यूजन। ओके, तो यहाँ पे आंसर्स है, तो ए एंड डी करेक्ट होता है। ओके, तो ए क्या है, it take place, sorry incorrect पूछा गया है, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट देख रहा है, तो ए एंड डी आपका होता है incorrect. B and C correct होता है। बी एंड सी करेक्ट कैसे होता है, देखो the nucleus of the one sperm fuse with egg, ये चीज़ मैंने आपको बताई, जब ये इसके साथ फ्यूज़ होता है एग के साथ, उसको एक पहला फर्टिलाइजेशन ये हो गया। ओके, सेकंड है nucleus of the one of the sperm combine with two polar nuclei, दो पोलर न्यूक्लियाई के साथ कंबाइन होता है तभी तो उसको बोलते हैं ट्रिपल फ्यूज़न। ओके, एंड वो एंडोप्लाज्म का फॉर्मेशन करता है। तो यहाँ पे बी एंड सी करेक्ट होता है, ए एंड डी आपका होता है इनकरेक्ट। यहाँ पे क्या पूछा गया, incorrect statement, so A and D are incorrect. Okay, now are the some statement about alternation of generation. Alternation generation आपको पता ही, एक बार सेक्सुअल जनरेशन होगी, एक बार असेक्सुअल जनरेशन होगी। Alternation of generation in a plant, select the statement which is incorrect. ध्यान रखना जब भी आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट का पूछा जाए तो फटाफट से अंडरलाइन कर लो, है ना, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाता है। हम तो क्या जब भी क्वेश्चन देखते हैं हम तो करेक्ट देख ढूंढने स्टार्ट हो जाते हैं, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पे अंडरलाइन कर लो। इसलिए बोला जाता है कि क्वेश्चन पे पढ़ते टाइम जल्दबाजी आपको नहीं करनी है। ओके, तो यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है, देख लेते हैं। Gametophyte and the sporophyte different in appearance, दोनों अपीयरेंस में डिफरेंस होते हैं, तो राइट है। Now and जो ऑप्शन नंबर स्पोरेंजिया है ना, स्पोरेंजिया ध्यान रखना, सो ये भी आपका करेक्ट है। तो इनकरेक्ट आपका है the gametophyte and sporophyte do not different in chromosome number, तो वहाँ पे जो क्रोमोसोम नंबर में डिफरेंट होता है, बट यहाँ पे क्या दे रखा है do not, इसलिए आपका ये स्टेटमेंट होता है इनकरेक्ट। ओके, एंड डी है gametes are always produced by meiosis, तो ये भी इनकरेक्ट है, है ना, क्योंकि माइटोसिस कंडीशन में भी प्रोड्यूस हो सकते हैं गैमेट्स। तो यहाँ पे जो आपका है incorrect statement that is the B and C D. Okay, now.
Find the flower formula given below. तो यहाँ पे आपको करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है। तो जो ये जो है फ्लावर फार्मूला के ऊपर क्वेश्चन है, तो आपका बॉटनी में आपको फ्लावर फार्मूला एक बार अच्छे से देख लेना। ओके, तो उसका जो आंसर है that is the option number A and C, ये होता है आपके करेक्ट। ओके, तो उसको कैसे रीड करना है आपको रीड करना आना चाहिए। Now complete the sentence which the most appropriate segment given to make a correct statement about the trachea and vessels of the plant. तो यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है, the trachea and vessels element must die to become functionals. Okay, so option number A होता है आपका करेक्ट। तो अगेन ये बॉटनी का क्वेश्चन है, तो इसको भी आप अच्छे से देख लेना। Now question number 56, which one of the following invertebrate has a haemoglobin as a respiratory pigment dissolve in plasma. तो यहाँ पे ऐसा पूछा गया है कि ऐसा कौन सा इनवर्टिब्रेट्स है जिसमें हीमोग्लोबिन तो उसका होगा रेस्पिरेटरी पिगमेंट और वो होगा डिसॉल्व इन प्लाज्मा। तो यहाँ पे जो प्लेनो एस्केरिस है उसके अंदर ऐसा नहीं होता है। ओके, बाकी जो तीनों ऑप्शंस दे रखे हैं वो तीनों करेक्ट है। तो यहाँ पे जो करेक्ट स्टेटमेंट है that is the B, C and D. Okay, Planorbis से ध्यान रखना, प्लेनेरिया होता तो ये इनकरेक्ट हो जाता। Now hydrostatic skeleton movements are observing. तो सबसे पहले चीज़ ये आती है कि हाइड्रो के अंदर किसके अंदर ऑब्जर्व होती है, तो यहाँ पे जो एकाइनोडर्म्स है, एनिलिड्स एंड मोलस्क है, ये तीनों होते हैं करेक्ट, बट आर्थ्रोपोडा के अंदर ये चीज़ नहीं होती है। ओके, इसके अंदर जो fluid pressures means flexible skeleton नहीं होती। सो ऑप्शन नंबर सी होता है इनकरेक्ट, मीन्स आपका ए बी एंड डी होता है करेक्ट। 58 ऑटोटॉमी is, तो सबसे पहले चीज़ आती है ऑटोटॉमी होता है क्या है, ये क्वेश्चन अगेन रिपीटेटिव है। ऑटोटॉमी का मीन्स होता है कि कोई भी मीन्स इमरजेंसी कंडीशन के अंदर क्या होता है कि जो कोई ऑर्गेनिजम्स होता है लाइक लिजर्ड है ना, वो क्या करती है अपनी टेल को कास्टिंग ऑफ कर देती है, है ना, अपनी बॉडी से हटा देती है। मीन्स कोई इमरजेंसी अंदर तो हम क्या बोलेंगे, the casting of the part of the body, है ना, तो उसको हम बोलते हैं ऑटोटॉमी। तो इस टाइप का एग्जाम्पल्स आप देखो कि क्या कहाँ पे है। तो यहाँ पे क्या दे रखा है ऑप्शन नंबर ए में, the predator escape strategy found in, देखो तो ये जो स्ट्रेटेजी है वो मीन्स अपने बॉडी पार्ट को अलग कर देना, मीन्स एकदम से डर के बाहर भागना, है ना। तो ये किस लिए करते हैं, ये अपने आप को बचाने के लिए करते हैं, predator escape strategy. Okay, so ये करेक्ट होगा आपका। Now self suicidal mechanism, खुद को ही सुसाइड करना, मारना, तो वाटर स्टेट कंडीशन के अंदर तो ये सुसाइड नहीं करता है, अपने आप को उसे बचाने का ट्राई करता है ना, तो ये होता है incorrect statement. Now observe in Oxyne paramenis under the parasitic mechanisms irritating to detach itself. क्या दे रखा है? डिटैच it's tail, या प्रीडेटर एस्केप स्ट्रेटेजी है, तो ये भी आपका करेक्ट होगा। Now option number D, a process of organ regeneration observe in hydra. तो रीजनरेशन हो रहा है यहाँ पे, अभी हटाने की बात हो रही है, तो ये नहीं होगा। सो आपका जो ऑप्शन है ए एंड सी होता है आपके correct. Okay, now phenotypic plasticity refer to है। तो फिनोटिपिक, सबसे पहले फिनोटिपिक का मीन्स होता है जो आउटर मॉर्फोलॉजी है उसको बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो दे रखा है the sum of the changes in organisms behaviour, तो मीन्स श्योर सी बात है फिनोटिपिक मीन्स बाहर से, तो बाहर से तो ऑर्गेनिज्म का बिहेवियर हो गया, मॉर्फोलॉजी हो गया, फिजियोलॉजी हो गया, इस response to a some unique environment. Okay, so option number आपका ए करेक्ट होता है। नाउ फिर आप देखते हैं बी के अंदर क्या दे रखा है, adaptive mechanisms display by a direct response to a microsporidian parasite infections. तो अडेप्टिव मीन्स बाहर से ये दे रहा है, तो ये फिनोटिपिक कैरेक्टर है, तो ये भी आपका सही हो गया। Now alternation of gene, gene की बात होगी यहाँ पे, जीनोटिपिक एक्सप्रेशन की बात होगी, इसलिए आपका ये जो सी ऑप्शन है वो आपका होता है इनकरेक्ट। ओके, now D के अंदर देखते हैं genotype of organisms remains same but phenotype is alter. Sure सी बात है जब फिनोटिपिक की हम बात कर रहे हैं तो उसमें जीनोटाइप चेंज नहीं होता है, या फिनोटाइप की बात करते हैं तो मीन्स एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग रहना, तो आपकी फिनोटाइप की बात कर रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे genotype of organism remains same, तो ये सही है, phenotype is alter, so option number D भी आपका होता है correct. Okay, now given below